तो आज की वीडियों हम लोग बात करेंगे रैडिम नोट 7 pro के बारे में दोस्तों लगवक इस फोन को मैं एक साल से उस कर रहा हूंगा और आज की वीडियों में आपको बता हूंगा इस फोन में मुझे क्या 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 अच्छाहिया लगी और क्या ये फोन आपको 2020 में लेना आप लिए को चुछ निस पर शोडियों करना चाहूं जाओं आप लिए इस फोन की पर पहुंच दो दोस्तों सबसे फिर्फ ने की पर भी इस दो यू उसक्राम को मैं काफे दौन शो यूस कर रहा हूं तो मैंने वीडियो और यह बहुत ज्यादा की इस पर भी बहुत ही कि तो दोस्तों इसमें अभी तक तो वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं देखी थी आराम से सब चीज चल लाइं तो स्मूथ ली काम कर रहा था और दोस्तों अपसे गर्मी आई हैं यह सब मार्श की महीने थे वनलब इसमें काफी जादा हीट होने लगा है यह सब मार्श की महीना आया ऐसमें अभी हीट यह लगता है और लगता है तो यह मुझे थो डिककत करना पड़ाए और लेकिन देट्टोदें कोई यहादा बड़ा हीट हो जाता है और गर्मीयों में फोन गेमिपने धो रगता है हो अब मुझे मैं तो लोग इसकी पर्फोन ठीक लगी कोई जाला दिक्कत नहीं है वस थोड़ा पपजी में गर्मियों में लगता है गर्मी की वज़े से कोई अब इस फोन की के वारे में बात कर दिया दोस्तों अगर आप लोग वीडियो बनाता है आपको वीडियो से ळेट तेकिन दुस्तों कर आप लोग इस फोन को 10 मिनिट अगर घरमी हों मैं अगर आप इसको 10 मिनिट के लिए 10 मिनिट मैंने थोड़ा जाद ही बोल दिया केमरा उसकर से जानि तायम और अठकता तो इतना है में आपको कुछ फोन के वीडियो कॉलिटी ठीक है फोटो की क्वालिटी भी ठीक है सेल्फी वगार सब कुछ अच्छी है इसमें तो आप आपको यह नहीं बता हुगा किसमें कितने अग्रीक्षल बाग एकर केमरा है वह थ है आपकाफी जादा लिए फोन वीडियो बना लिए वादी एक अकल ऑप आप कहसे करें दो यह फोन ओवर हीटिंग का देने लागे और आपके वीडियो फोरी ख़राब कर देगा इसमें कफी चारा को सब्सक्राइब जाए कि चाया चल जाते लेकिन आप की सिर्म के तो अगर आप पूरे दें इस वो यूज़ करते रहते हैं और रूपर जब से लोगडाउन लगाई तो पूरे दिन घर में ही है तो फोन ही चलाते रहता हूंगा मैं तो और इसकी बैटरी कम चल लगी इसकी वज़े से और बाकी मझे बैटरी में कोई खास रिकायद नहीं है बस आप कह सकते हैं 18W क्या हो जाता है और दोस्ते अब स्वेट के बारे बात करें लिए तो पीछे हमको इसमें ग्लास देखने को मिलता है जो कि वाला काफी अच्छा लगता देखने में और दोस्ते हम मैंने इस फोन को लिए आता तो मैं इसको सिफ देखने की वज़े से पर दोस्तों के वालिए जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था देखने में रियल मी 3 या 3 pro के सकते हैं तो मैंने यह फोन लिया था उसके वज़े से और दोस्तों मैंने वीडियो की वज़े से लिया था जिसमें यह अटकता है और दोस्तों आप इस फोन के विदियो के व पर दोस्तों मैंने आपके सकते हैं मैंट में डलवाया तो बहुत बार गरने के वाद चटकता है यह नहीं से नौर्मली चटकता ही नहीं है आप देख सकते हैं अभी इसकी कंडिशन आप काफी बुरी हो रही हो गी इसके ग्लास की और फो फोटो वह फोन में जाया किसी का मैं आपको डाल दूंगा इसके केंची इसकी ग्लास की कंडिशन हो रही है और आप कह सकते हैं काफी अच्छी फ्रेम तो इसका प्लास्टिक का है यहां तक मुझे पता है और जो पीच इस फोन के कुछ तकायद नहीं है और दोस्तों बहुत से लोगी सवाल भी पूछते है कि इसकी करनेक्टिविटी में कोई प्रॉबलम है मतलब की स्पीट कम देता है क्या तो कभी-कभी मुझे भी लगता है आप कभी लो नेडवर्क वाले अरिया में जाते हैं तो इसकी स्पीट बहुत का मुझा आती है और कई बार तो इंटरनेट सभी से चला भी नहीं पाता है तो यह फोन आपको 9995 देखने को मिल सकता है तो 210,000 रुपे के साफ तो मुझे फोन काफी वैल्यू फॉर मनी लगता है मतलब इसकी डिजाइन भी काफी अच्छी है और दोस्तों पर्फॉएंस के मामले मुझे सरफ एक फोन लगता जो स्रेंज में आता जो कि इसको टकर आप लोग इसको फोटोग्राफिक लिए और उसको वीडियू पर आपको पीछे सेंपल देख रहे होंगे तो यह मुझे इसकी प्रॉपिलम लगी बागी इसका केमरा मुझे काफी अच्छा पसंद आया वालब इसकी क्वालिटी काफी अच्छी है 430fps में भी सूट कर लेत दोस्तों अगर आप लोग लगा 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 लेना लेकर आप लोग लेना चाहिए जो कि मैंने गलती कर देए इस फोन को लिने के बाद हो सकता है मैं इसको अग्रेट करूं जल्दी तो अगर आप लोगा बजट 10,000 रुपे है तो इस टाइम पर मुझे काफी अच्छा फो क्यों लगा आप कह सकते हैं अगर आप लोग वीडियो के लिए वस्तना आई और दोस्तों आप लोग कैसे लगी कि वीडियो मुझे नीचे कमेंट करके जरू साहिए और दोस्तों आपको जो भी सवाल हो इसों सब्सक्राइब करिए उसका जवाब दिने मुझे काफी झालinto लेवरओारब ओर और हैत असनी या फ्याव कर mm झाल नवेजिट एंगर नहां है।